आप देख रहे हैं धर्म शिक्षा। आइए जानते हैं aaj ka panchang.
मित्रों, ओम श्री गणेशाय नमः। आइए जानते हैं मंगलवार यानी कि 30 अप्रैल 2024 का संपूर्ण विस्तृत और सटीक पंचांग को जानते हैं। हमारा जो भारतीय ज्योतिष पंचांग होता है वो पूरा का पूरा निर्भर करता है सूर्योदय सूर्यास्त पे और चंद्रोदय चंद्रास्त पे। जहाँ कहीं भी सूर्योदय पहले होता है वहाँ सारे मुहूर्त आप देखेंगे पहले हो जाएगा। जहाँ सूर्योदय थोड़ा सा लेट होता है वहाँ पे सारे मुहूर्त भी लेट होंगे। जितने सूर्योदय आगे उतने मुहूर्त पहले। उदाहरण के लिए पूर्वी भारत में कोई भी मुहूर्त थोड़ा कुछ मिनट पहले होता है और पश्चिमी भारत में कोई भी मुहूर्त थोड़ा कुछ मिनट बाद में होता है। तो इसी पे निर्भर करता है। हमारे पास विभिन्न संस्कृत विश्वविद्यालय से छपे हुए पंचांग होते हैं, उन्हीं को देखकर आपको पंचांग बताया जाता है। तो यहाँ पे आपको एक अच्छी जानकारी मिलती है, इसकी श्योरिटी है। अगर आपको पंचांग का वीडियो पसंद आए, जानकारी अच्छी लगे तो इसे लाइक तो जरूर करें, साथ ही कमेंट बॉक्स में जय श्री गणेश जरूर लिखें। तो आज का संपूर्ण पंचांग हम जानें इससे पहले आइए हम सभी मिलकर एक बार शुभकामना उन लोगों को दे दें जिनका जन्मदिन है। आपको जन्मदिन की हार्दिक शुभकामनाएं। भगवान गणेश की कृपा से आपके जीवन के सभी प्रकार के बाधाओं का अंत हो। साथ ही साथ जिनका भी आज मैरिज एनिवर्सरी है उन्हें भी मैरिज एनिवर्सरी की हार्दिक शुभकामनाएं। भगवान शिव और माता पार्वती की तरह आप दोनों की जोड़ी हमेशा यूं ही बनी रहे। साथ ही साथ जो कोई व्यक्ति इस पंचांग को देख रहे हैं यानी कि आप, आपके लिए मैं आज के इनकी मंगलमय होने की कामना भगवान गणेश से करता हूँ। तो इन्हीं शब्दों के साथ आइए चलिए जानते हैं मंगलवार 30 अप्रैल 2024 का संपूर्ण विस्तृत और सटीक पंचांग को जानते हैं। आज है विक्रम संवत 2081, शक संवत 1946, कली संवत रहने वाला 5126, माह वैशाख माह, पक्ष कृष्ण पक्ष, ऋतु वसंत ऋतु, आयन उत्तरायण रहने वाला है। तिथि आज की सप्तमी रहेगी। सप्तमी तिथि रात्रि के दो बजकर तैंतीस मिनट तक, तदुपरांत अष्टमी तिथि आरंभ हो जाएगी। नक्षत्र की बात करें उत्तराषाढ़ नक्षत्र रात्रि के एक बजकर तेईस मिनट तक रहने वाला है, तदुपरांत श्रवण नक्षत्र आरंभ हो जाएगा। करण आज का वृष्टि रहेगा यानी कि भद्रा दिन के तीन बजकर इक्कीस मिनट तक, तदुपरांत वव करण आरंभ होगा जो कि रात्रि के दो बजकर तैंतीस मिनट तक रहने वाला है, तदुपरांत वालव करण चलेगा। योग आज का साध्य रहने वाला रात्रि के आठ बजकर दो मिनट तक, तदुपरांत शुभ योग आरंभ हो जाएगा। दिशाशूल आज उत्तर दिशा में है। उत्तर दिशा में किसी भी खास प्रयोजन से यात्रा आरंभ ना करें, यहाँ पर आपको नुकसान हो सकता है। शुभ खाद्य, चूंकि आज मंगलवार है तो गुड़ है, गुड़ का छोटा टुकड़ा भी खाकर यात्रा आरंभ करेंगे, किसी नए कार्य को करेंगे तो उसमें आपको सफलता लगेगी। चंद्र राशि धनु रहने वाली है। धनु राशि में चंद्रमा सुबह के लेकिन सात बजकर उनसठ मिनट तक ही रहेंगे। तदुपरांत पूरे दिन और पूरी रात्रि में चंद्रमा मकर राशि में रहने वाले हैं। तो हम राशिफल आज का जो है वो मकर राशि के हिसाब से जानेंगे, क्योंकि अधिकतम समय चंद्रमा मकर राशि में ही आज है। व्रत त्योहार की बात करें तो ऐसा कुछ आज व्रत त्योहार नहीं है, लेकिन रवि योग और त्रिपुष्कर योग है। कब तक? रात्रि के एक बजकर तेईस मिनट तक।
सूर्य राशि मेष राशि, सूर्य नक्षत्र भरणी नक्षत्र, सौर माह वैशाख माह रहने वाला है। आइए अब सूर्योदय और सूर्यास्त, चंद्रोदय और चंद्रास्त पर एक नजर डालते हैं। सूर्योदय सुबह के पाँच बजकर चालीस मिनट पर होगा, सूर्यास्त शाम के छह बजकर छप्पन मिनट पर होगा। चंद्रोदय होगा रात्रि के एक बजकर चार मिनट पे और चंद्रास्त सुबह के दस बजकर तीस मिनट पे होने वाला है। ये तो थी सूर्योदय और सूर्यास्त की बात। आइए अब एक नज़र आज के Shubh Choghadiya की स्थिति पर नजर डालते हैं। आज का शुभ समय दिन के तीन बजकर सैंतीस मिनट से लेकर शाम के पाँच बजकर सोलह मिनट तक। चार समय आज का सुबह के आठ बजकर उनसठ मिनट से लेकर दिन के दस बजकर उनतालीस मिनट तक। लाभ समय आज का दिन के दस बजकर उनतालीस मिनट से लेकर दिन के बारह बजकर अट्ठारह मिनट तक रहने वाला है। अमृत समय दिन के बारह बजकर अट्ठारह मिनट से लेकर दिन के एक बजकर सत्तावन मिनट तक रहने वाला है। ये तो थी आज की Shubh Choghadiya. आइए एक नज़र आज के राहु काल और गुलिक काल की स्थिति पर नजर डालते हैं। राहु काल एक अशुभ समय होता है, रहने वाले दिन के तीन बजकर सैंतीस मिनट से लेकर शाम के पाँच बजकर सोलह मिनट तक। इस समय में कोई भी नया कार्य करने से बिल्कुल बचिए, इसमें आपको असफलता हाथ लग सकती है। आज ठीक यही समय शुभ समय का भी है चौघड़िया के अंदर। तो कुछ लोग इस पर कुतर्क करने लगते हैं कि चौघड़िया जिस समय आपने बताया Shubh Choghadiya, ठीक उसी समय राहु काल कैसे हो सकता है? जरूर हो सकता है। ये ठीक इसी प्रकार है जैसे एक रोड पे दो गाड़ियां एक बार एक समय में एक साथ आ जाती हैं, ऐसा ही हो सकता है। चौघड़िया की चाल अलग है और राहु काल की चाल अलग है। कुछ दिनों में जैसे सोमवार को, गुरुवार को ये Shubh Choghadiya के साथ मैच करता ही करता है। तो ऐसे में हमें क्या करना चाहिए? हमें करना चाहिए उस दिन वाले शुभ समय वाले या Shubh Choghadiya में जो भी शुभ समय आ रहा है वो वाला कार्य उस दिन नहीं करना चाहिए, उसका अगले दिन करना चाहिए। राहु काल को ही ज़्यादा मान्यता दे देनी चाहिए। गुलिक काल दिन के बारह बजकर अट्ठारह मिनट से लेकर दिन के एक बजकर सत्तावन मिनट तक रहने वाला है। प्रदोष काल शाम के छः बजकर छप्पन मिनट से लेकर रात्रि के नौ बजकर चार मिनट तक। निश्चित काल देर रात्रि में ग्यारह बजकर छप्पन मिनट से लेकर देर रात्रि में बारह बजकर उनतालीस मिनट तक रहने वाला है। अभिजीत मुहूर्त की बात करें दिन के ग्यारह बजकर इक्यावन मिनट से लेकर दिन के बारह बजकर पैंतालीस मिनट तक रहने वाला है। ये एक अच्छा मुहूर्त होता है, इसमें कोई भी नया कार्य आरंभ किया जा सकता है। विजय मुहूर्त आज का दिन के दो बजकर इकतीस मिनट से लेकर शाम के तीन बजकर चौबीस मिनट तक रहने वाला है। गोधूलि मुहूर्त शाम में छह बजकर चौवालीस मिनट से लेकर शाम में सात बजकर आठ मिनट तक। और ब्रह्म मुहूर्त आज का सुबह के चार बजकर चौदह मिनट से लेकर सुबह के पाँच बजकर चालीस मिनट तक रहने वाला है। तो मित्रों ये तो था आज का संपूर्ण विस्तृत और सटीक पंचांग। इसी तरह के अन्य ज्ञानवर्धक वीडियो के लिए जुड़े रहिए धर्म शिक्षा के साथ और देखते रहिए धर्म शिक्षा। जय माता दी।